बीजेपी के लोग, आरेसेस के लोग देश को बाटने में लगे हैं, एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं बीजेपी के लोग नफरत खेला रहे हैं, देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए ये देश भाईचारे का देश है, एकता का देश है, इजज़त का देश है, रिस्पेक्ट का देश है भाईओं और बैनों, प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का इस पवित्र भूमी में बहुत-बहुत स्वागत आपने सुबह सुबह यहां आकर अपना समर्थन देकर हमारी मदद की, इसके लिए मैं आपको सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ कुछ महीने पहले हमने यह यात्रा कन्या कुमारी में शुरू की और अब तक्रीबन तीन हजार किलोमेटर यह यात्रा चल ली है कश्मीर तक जाएगी स्री नगर में यह यात्रा कतम होगा देश में नफरत हिंसा का महोल फिलाया गया है बीजेपी के लोग, आरेसेस के लोग देश को बाटने में लगे हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं एक जात को दूसरी जात से भाशा को दूसरी भाशा से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने देश का महोल बिगार दिया है तो हमने सोचा था कि देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए महबत का एकता का भाईचारे का और इसलिए हमने यह यात्रा शुरू की जब यात्रा शुरू की थी केरल में टमिल नाडू में शुरू की हमारे जो प्रेस के मित्र है मित्र कह देता हूं मगर हमारी बात तो रखते नहीं है कभी प्रधान मंत्री का चहरा दिखाते हैं 24 घंटे बिरोजगारी की बात नहीं रखते मेंगाई की बात नहीं उठाते तो इन्होंने कहा कि देखिए ये यात्रा जो है ये टमिल नाडू में केरला में सफल हो जाएगी मगर जब ये करनाटक पहुँचेगी तो ये फेल होगी बीजेपी की सरकार है वहाँ पर रिस्पॉंस नहीं मिलेगा करनाटक में गए केरल से टमिल नाडू से बहतर रिस्पॉंस फिर उन्हें कहा बीजेपी के लोगों ने भी कहा हाँ ठीक है करनाटक तो साउथ इंडिया है महराष्ट्रा में रिस्पॉंस ने महराष्ट्रे माए और जबर्दस रिस्पॉंस फिर कहा ठीक है महराष्ट्रा में हो गया हिंदी बेल्ट में तो नहीं होगा मध्यप्रिदेश में महराष्टा से भी बहतर रिस्पॉंस फिर का ठीक है हिंदी बेल्ट में रिस्पॉंस हो गया आगे नहीं होगा हरियाना में नहीं होगा हरियाना में उससे बहतर और अभी हुड़ा जी ने कहा कि पंजाब में हर्यारा से भी बहतर रिस्पंस होने वाला है और इसका कारण है कारण है कि ये जो बीजेपी के लोग नफरत फैला रहे हैं डर फैला रहे हैं हिंसा फैला रहे हैं ये इस देश का तरीका नहीं है इस देश का इतिहास नहीं है इसे देश की हिस्ट्री नहीं है ये देश भाईचारे का देश है एकता का देश है इज़त का देश है रिस्पेक्ट का देश है और इसलिए यात्रा सफल हो रही है लोगों ने कहा कि देखिए कॉंग्रेस पार्टी कि नेता तीन हजार किलोमेटर चल रहे है और जहाभी मैं जाता हूँ मैं कहता हूँ कि ये कोई बड़ी बात नहीं है पंजाब का हर एक किसान हर एक किसान हमसे जादा चलता है ठीक है वो कन्या कुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता है मगर वो अपने खेत में रोज चलता है मंडी तक पैदल जाता है खाद खरीदने पैदल जाता है बीज खरीदने पैदल जाता है तो हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है ये पूरा हिंदुस्तान ये काम करता है इन सर्कों पे चुड़ता है सीखने को बहुत मिला किसानों से बात हुई छोटे दुकानदारों से बात हुई मजदूरों से बात हुई बेरुजगार युवाँं से बात हुई माताए बहनों से बात हुई और जो आपका ग्यान है उससे बहुत समझने को मिला इसके लिए मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ और ये जो हमारी यात्रा है इसमें हम लंबे भाशन नहीं देते हैं ये बोलने की यात्रा नहीं है ये सुनने की यात्रा है सुबह हम 6 बजे उठते हैं पैदल चलते हैं तकरिबें 25 किलोमेटर यहाँ पे शायद 7 बजे यात्रा शुरू होगी और हम 6-7 गंटे आपकी बात सुनते हैं और फिर चलने के बाद 10-15 मिनट हम अपनी बात रखते हैं तो इस यात्रा का स्पिरिट सुनने का है बोलने का नहीं है और हमें लगा कि हिंदुस्तान में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं नफरत, हिंसा, बेरोजगारी, महंगाई इन चीजों को यह यात्रा उठाए और इनके खिलाफ यह यात्रा लड़ाई लड़े आपने अपनी शक्ति दी आपसे अब अगले दस दिन हम बाच्चीत करेंगे, मिलेंगे, फिले लगेंगे आप सुबह सुबह आए, इसके लिए दिल से फिर से धन्यवाद नमस्कार, जेहें